हेलो फ्रेंड्स, मैं Ayush आप सबों का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने youtube channel shiksha with ayush में। दोस्तों, हम लोग का platform static gk का जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है ये उसका प्रैक्टिस सेट नंबर 17 है। अगर इसके पीछे की वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे मैंने लिंक दे दिया है, आप लोग जल्द से जल्द उस वीडियोस को भी देखिए ताकि static gk का आपका कोई भी प्रैक्टिस सेट ना छूटे। और एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि static gk का पोर्शन जो है सो आपका NTPC के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो NTPC हो, Grp D हो, आरपीएफ का भी नोटिफिकेशन आपका जल्द ही आउट होने वाला है। तो सभी एग्जाम में अगर देखेंगे, साथ में अगर ssc CGL का भी नोटिफिकेशन आया है, तो अगर static gk की बात करेंगे तो जीके का बहुत बड़ा पोर्शन होता है static gk, और इसको पूरा कवर करना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। तो ये आपका टोटल 152 सेट है जो कि अभी आपका सेट नंबर 17 है। तो अगर पूरे सेट प्रैक्टिस में आप लोग बने रहते हैं, इस पूरे वीडियो सीरीज़ में बने रहते हैं, तो static gk का किसी भी लेवल का क्वेश्चन होगा तो आप लोगों के ऊपर से नहीं निकलेगा, आप लोग हर क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो पीछे की वीडियोस नहीं देखे हैं तो ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। साथ ही आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस प्रैक्टिस सेट को। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने freind circle में शेयर कीजिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, बिना देर के हम लोग स्टार्ट करते हैं इस प्रैक्टिस सेट नंबर का question number first. First number question है कि क्रिकेट खिलाड़ियों के मध्य हॉलीवुड कहा जाता था। ठीक है, हॉलीवुड किस क्रिकेट खिलाड़ियों को कहा जा, किस क्रिकेट खिलाड़ी को कहा जाता था? तो यह कहा जाता था आपको शेन वार्न को। ठीक है, शेन वार्न जो कि एक ऑस्ट्रेलियन स्पिनर थे। ठीक है, कहाँ के थे? तो ऑस्ट्रेलियन स्पिनर थे, इनको कहा जाता था हॉलीवुड के नाम से जाना जाता था। साथ ही अगर वसीम अकरम की बात करेंगे तो वसीम, वसीम अकरम आके आपके पाकिस्तान के क्रिकेटर थे। जैक्स कैलिस की बात करेंगे तो जैक्स कैलिस आपके साउथ अफ्रीका के, ठीक है, साउथ अफ्रीका के क्रिकेटर थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मार्च के माह में नहीं मनाया जाता है। ठीक है, मार्च के माह में नहीं मनाया जाने वाला आपको बताना है। तो अगर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बात करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आपका मार्च में ही मनाया जाता है, 8 मार्च को। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। दूसरा है विश्व पर्यावरण दिवस। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न के लिए राइट आंसर यही होगा। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस आपका मार्च के महीने में नहीं मनाया जाता है, विश्व पर्यावरण दिवस आपका 5 जून को। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। बाकी के दो ऑप्शन को देख लेते हैं, जैसे ऑप्शन नंबर सी है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। और विश्व वानिकी दिवस की बात करेंगे तो विश्व वानिकी दिवस आपका 21 मार्च को, ठीक है, 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है।
इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर टू के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है, ना कि मार्च में। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि बहुजन हितार्थ बहुजन सुखाय किसका ध्येय वाक्य था? बहुजन हितार्थ और बहुजन सुखाय सुखाय किसका ध्येय वाक्य था? तो यह आपका वाक्य था आईसीसीआर का, ठीक है। किसका वाक्य था? आईसीसीआर का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्थ कि किस दिन भारत का में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अगर राष्ट्रीय खेल दिवस की बात करेंगे तो राष्ट्रीय खेल दिवस आपका 29 अगस्त को, ठीक है, 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और अगर 29 अगस्त की बात करेंगे तो महान हॉकी खिलाड़ी, ठीक है, मेजर ध्यानचंद्र, मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में भारत में खेल दिवस मनाया जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि मेजर ध्यानचंद का जन्म दिवस कब है तो 29 अगस्त को, और उन्हीं के जन्म दिवस को जो हम लोग राष्ट्रीय खेल दिवस के उपलक्ष्य में मनाते हैं। तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। फोर्थ के लिए राइट आंसर होगा option number B. Next question है, विश्व कवि के उपनाम से किन्हें जाना जाता है? तो विश्व कवि के उपनाम से रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर जी को जाना जाता है 1913 में, ठीक है, 1913 में पहली बार इन्हें जो है सो भारत की तरफ से नोबेल मिला था, मिला था 1913 में। किस क्षेत्र में? तो साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में। और किस कृति के लिए? तो गीतांजलि के लिए, ठीक है, गीतांजलि के लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय थे और विश्व कवि के उपनाम से जाना जाता है। साथ ही देख लीजिए राष्ट्र कवि के बारे में, ठीक है, तो राष्ट्र कवि के नाम से किसको जाना जाता है? तो रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है, रामधारी सिंह दिनकर, जो कि कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो बेगूसराय, ठीक है, बिहार के बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स कि निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है, ठीक है, तो कुछ एक तरफ आपके कुछ लेखक हैं, दूसरी तरफ उनसे संबंधित कुछ किताब हैं, देखना है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर अगर ए की बात करते हैं तो Arundhati Roy, the God of small things, तो the God of small thing उपन्यास के लेखक अरुंधति राय हैं, तो यह ऑप्शन आपका सही है। दूसरा है द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस, तो इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लेखक किरण देसाई हैं, ये भी आपका सही है। तीसरा है द नेमसेक, तो द नेमसेक उपन्यास के लेखक हैं झुम्पा लाहिड़ी, ये भी सही है। नेक्स्ट ऑप्शन नंबर डी है जो कि आंसर है मोहम्मद कैफ, ठीक है, तो मोहम्मद कैफ आपके सनी डेज के लेखक नहीं हैं, सनी डेज के लेखक हैं आपके सुनील गावस्कर, ठीक है, सनी डेज के लेखक कौन है? सुनील गावस्कर, ना कि मोहम्मद कैफ। तो इस तरह से इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से कौन बेटे के साथ भौतिक के नोबेल पुरस्कार का सहविजेता था? तो कौन सा वैज्ञानिक था? तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा option number C, William Henry और ब्रैगे, ठीक है, दोनों जो है सो बाप बेटे थे और उनको जो है सो भौतिक का नोबेल पुरस्कार मिला था साथ में अप्रॉक्सीमेटली 1914 के आसपास में, 1914, हाँ शायद 1914 में, कंफर्म नहीं हूँ, आप लोग एक बार इसको गूगल कर लीजिएगा।
अगर जानकारी चाहते हैं उसके संदर्भ में तो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट की जनगणना 2011 के अनुसार, ठीक है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे तो वो हो जाएगा आपका दिल्ली, ठीक है, दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेपास्त्र है? ठीक है, तो नौ नंबर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए त्रिशूल। ठीक है, इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए त्रिशूल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेंथ की अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने के लिए निम्न में से किस खेल का प्रयोग किया जाता है? तो अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने के लिए उत्पन्न खेल का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगर इस खेल के बारे में आप लोगों में से अगर कोई जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि किस तरह का यह खेल होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एलेवेंथ कि मतदाताओं में जागरूकता लाने के उद्देश्य से चुनाव आयोग ने निम्न में से किस दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस घोषित किया है? तो मतदाताओं में जो है सो जागरूकता लाने के उद्देश्य से राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है सो कब मनाया जाता है? तो यह आपका 25 जनवरी को, ठीक है, 26 जनवरी को रिपब्लिक डे और उससे एक दिन पहले, ठीक है, 25 जनवरी को आपका क्या मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस के को जो है सो हम लोग 25 जनवरी को मनाते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है ट्वेल्थ में वन्यजीव बिहार एक तरफ दिए गए हैं, दूसरे तरफ राज्य दिए गए हैं। पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो सही नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर एक अगर देखते हैं तो बांदीपुर तमिलनाडु, तो यही प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बांदीपुर जो है सो तमिलनाडु में नहीं है, ठीक है, बांदीपुर आपके कर्नाटक में है। बांदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य आपका कर्नाटक का वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी के ऑप्शन को एक बार देख लेते हैं। तो मानस, ठीक है, तो मानस वन्यजीव अभ्यारण्य आपके असम में है। रणथंभौर की बात होगी तो रणथंभौर आपका राजस्थान में है। सिमलीपाल, सिमलीपाल अभ्यारण्य आपका उड़ीसा में है। तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा option number A, Bandipur Tamil Nadu में नहीं है, यह आपका कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रथम कथन है कि उन्नीस सौ बासठ में चीन भारत युद्ध के बाद पीपुल्स रिपब्लिकन ऑफ चाइना और भारत के बीच पंचशील पर हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है, पंचशील पर हस्ताक्षर किए गए थे। दूसरा है आपका अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत और चीन का एक दूसरे को समर्थन देना पंचशील के सिद्धांतों में से एक है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इस प्रश्न में जो है सो आपका दोनों कथन सही है, ठीक है, दोनों कथन आपका सही है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ए और दो, एक और दो दोनों। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि बेनलेक्स के अंतर्गत कौन-कौन से राष्ट्र आते हैं। क्वेश्चन क्या है कि बेनलेक्स, ठीक है, बेनलेक्स के अंतर्गत कौन-कौन से राष्ट्र आते हैं। तो बेनलेक्स के अंतर्गत आपके कुल तीन देश आते हैं। कौन-कौन से हैं? तो बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग। बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग तीनों आपका यूरोपियन कंट्री है।
और तीनों कंट्री का अपना एक ये संगठन है जो कि इकोनॉमी को लेके बनाया गया है। साथ ही अगर इस बेनेलक्स संगठन के अगर बात करेंगे मुख्यालय का, तो वो आपके बेल्जियम के शहर ब्रुसेल्स में है, ठीक है। कहाँ पे है? ब्रुसेल्स में, ब्रुसेल्स में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की पाई दिवस कब मनाया जाता है? तो पाई दिवस, ठीक है, पाई दिवस आपका कब मनाया जाता है? तो यह आपको मनाया जाता है चौदह मार्च को, ठीक है, चौदह मार्च को आपका पाई दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की विश्व विरासत स्थल पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है, ठीक है। तो पशुपतिनाथ मंदिर आपका स्थित है काठमांडू में, नेपाल की राज नेपाल की राजधानी काठमांडू में। और पशुपतिनाथ मंदिर जो है सो शिव को समर्पित एक मंदिर है। बाकी के ऑप्शन को अगर देख लेते हैं तो पेशावर हो, काबुल हो और मुल्तान, तीनों आपके अफगानिस्तान के शहर हैं। काबुल साथ ही आपका कैपिटल सिटी भी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की पहला ब्रह्मपुत्र साहित्य उत्सव कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो पहला ब्रह्मपुत्र साहित्य उत्सव जो है सो आपके गुवाहाटी में, ठीक है, असम का एक तरह से कैपिटल कह सकते हैं। कैपिटल तो खैर दिसपुर है, लेकिन बाकी आपका जो है सो आधिकारिक जो है सो जगह गुवाहाटी ही है। तो पहला ब्रह्मपुत्र साहित्य उत्सव जो है सो गुवाहाटी में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन की पोखरण में किस वर्ष पहला परमाणु परीक्षण आयोजित किया गया था? तो पोखरण में पहला परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ चौहत्तर में पहला परमाणु परीक्षण किया गया था। कब? तो 18 मई को, 18 मई 1975 को पहला परमाणु परीक्षण पोखरण में किया गया था। पोखरण की बात करेंगे तो पोखरण आपका राजस्थान में पड़ता है, ठीक है, पोखरण आपका राजस्थान में यह पड़ता है। और अगर बात करते हैं दूसरे परमाणु परीक्षण की, तो दूसरा परमाणु परीक्षण 2 मई, ठीक है, 2 मई उन्नीस सौ अंठानवे को किया गया था, 2 मई उन्नीस सौ अंठानवे को किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन, बॉलीवुड के गीतकार जिन्होंने अधिकतम संख्या में गाने लिखकर गिनीज रिकॉर्ड बनाया है। तो अधिकतम संख्या में गाने लिखकर गिनीज रिकॉर्ड बनाने वाले गीतकार कौन है? तो वह है समीर अंजान, ठीक है, समीर अंजान ने अधिकतम संख्या में गाने लिखकर गिनीज रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस प्रश्न का, ए सेट का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि मैक ओएस किसके द्वारा विकसित ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो मैक ओएस जो है सो आपका एप्पल के द्वारा विकसित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है मैक ओएस, ठीक है। मैक ओएस आपका किसके द्वारा विकसित है? तो एप्पल के द्वारा विकसित किया गया है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपका प्रैक्टिस सेट नंबर सेवनटीन खत्म होता है। आशा करते हैं काफ़ी अच्छा लगा होगा आप सबको ये प्रैक्टिस सेट। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद।